हाई everybody जैसा कि आपको मालूम ही हो चुका है कि अब practice करने के लिए registration कराने है तू यानि कि जो state board के अंदर registration होता है उसको कराने के लिए आपको एक test से होकर गुजड़ना हुआ यानि कि आपको test जो है वापका qualify करना हुआ जिसको next का नाम दिया गया है और यानि कि exist test जिसको कहा गया है यानि कि उसको आपको qualify करने के बाद ही registration मिल सकता है अगर आप उसको qualify कर लेते हैं यानि कि minimum 50% marks उसमें जरूर चाहिए pass होने के लिए वो अगर आप ले आते हैं तो आ आपको जो है registration मिल जाएगा अधरवाई जो है आप उसमें fail माने जाएंगे तो अब सवाल यहां पर यह पैदा होता है कि वो जो test होने जा रहा है या next जब से लागू होगा तो उसके अंदर syllabus क्या होगा कौन कौन से subject से सवालात आएंगे किस चीज की हमें तयारी करनी है त syllabus of NCISM for next यानिके exit test अब सवाल यहां यह आता है कि उस test के अंदर syllabus आएगा वो कहां से आएगा कौन कौन से subject जो है उसके अंदर आएंगे आपकी clinical competency कैसे जाचे जाएगी किस तरह से test होगी तो वही चीजे जो है आपका वही subjects जो है आपको याद करने हैं पढ़ने हैं समझन तो अब उसमें आपकी clinical competency जाचने के लिए और इसी के सासा जो है आप medical ethics को कितना समझते हैं और medical legal cases के बारे में आप कितना जानते हैं तो उन्ही सब चीजों को उपर जो है वह आपका इसमें questions आएंगे ताकि जो है future में आप जो है ऐसा गी हो सकता है कि आप post-martem करने के लि जो है वह आपका तयार किया जाए तो यह सब चीजे आपको समझने चाहिए समझने आनी चाहिए तो clinical competency के लिए कौन सी subject है जिससे आप clinical के तोर पर जो है वह आपको अपने आपको competent कर सके किन subject के आपको तयारी करनी है तो और states में doctors के लिए जो law बनाये गए हैं मैं उनको प अपने patient के साथ जो मैंने commitment किया है उसको पूरी तरह से मैं निभाऊंगा और इसी के साथ साथ जो आपको तयारी करनी है किसकी करनी है आपको courts and their proceeding यानिके आप courts में क्योंकि आगए आने वाले वक्त में आपको एक आयूश जो expert के तोर पर court में evidence के तोर पर भी पूरी तरह स किसको कहते हैं dying deposition किसको कहते हैं यह सब चीजे आपको जाना जरूरी है और इसी के साथ सा जो है आप medical reports वो कैसे बनाए जाती है किस क्या क्या चीजे उसके अंदर शामिल की जाती है medical reports यानिके जैसे आपका ill health के लिए यानिकी sickness के लिए death certificate आपको बनाना है तो आपको किस से बनाना है तो उस test को qualify करने के लिए आपको किन subjects की तैयारी करनी है किस आधार पर करनी है कौन-कौन से main subjects है जिनको आप जो है तैयार करके test को qualify कर सकते हैं दिखी इसमें जो exam होगा यह आपका problem based to test clinical competency यानि कि आप clinic चलाने के लिए या clinical में कितने competent हैं उसको जाचने के लि related जो है वो आपका सवालात आएंगे और इसे के साथ understanding of medical ethics आप जो है वो medical ethics को यानि कि जाबता अफला क्यात यानि कि आपका किरदार किस तरह का होना चाहिए उसको समझने के लिए और ability to deal with medical legal cases यानि कि medical legal cases को आप किस तरह से deal करेंगे किस तरह से इनकी report बनाएंगे हो सकता ह फ्यूचर में आपको जो है पोस्ट मार्टम करने की इजाज़त मिल जाए या आपको injury report या दूसरे reports जो है वो आपका तयार करने का अधिकार मिल जाए तो इसलिए ये चीज जो है वो शुरू की गई है ताकि आप जो है fully competent हो सके तो आपका ये clinical based जो है आपका यानिकि जो है ENT&I के बारे में आपको पूरी तरह से knowledge होनी चाहिए gynecology और obstetrics के बारे में आपको पूरी knowledge होनी चाहिए और orthopedic के तौर पर भी आपको पूरी knowledge होनी चाहिए तो यही चीजे जो है आपका वो आपको तयार करनी है यही subject के बारे में आपको अच्छी तरह से study करनी है त तो आप तो बीच में मैं बता दिता हूं कि हमाने एक मॉडल पेपर जो हम आपका तयार किया हुआ है यह अग्जाम परपर्जुसे होता है जो रूटीन में एग्जाम होते हैं उसके लिए ये model paper हमने design किया हुआ है जो यहां पर आपका BOMS के तोर पर लिखा गया है लेकिन इसमें जो model subject हैं वो सबके सब इसके अंदर शामिल है तो आप इस एक model के जिरिये भी अपने आपको तयार कर सकते हैं इस test को qualify करने के लिए medical ethics के अंदर आपको क्या देखना है क्या चीज़े आपको जानना चाहिए उसमें जो है आपका जिनेवा declaration एक चीज होती है यानि कि जब आप registration कराने जाते हैं तो आपको एक शपत पत्र यानि कि नोटरी के जिरिए एक एफिडेविट बनाना होता है जिसमें बहुत सारी चीज़े जो है वो आपका mention करनी होती है जैसे आपका जो है जेनेवा declaration में आप ये declare करते हैं कि मैं जो भी काम करूँगा पेशे के परतिमानदार रहूँगा और अपने टीचर्स का अपने कुलेग्स का सम्मान करूँगा उनसे किसी तरह की कोई जो है आपका commission वगरा जो है वो नहीं लूँगा तो यहीं सब चीज़े जो है आपका medical ethics के अंदर आती है किसी तरह से आपको medical legal cases के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है medical legal reports जो है यानि के medical reports जो है किस तरह से जो है वो natural लगेंगी या unnatural होंगी या जो है किसी तरह से बनाएगी होंगी तो वो सभी चीज़े जो है आप जो है उसके अंदर आपको आनी चाहिए आपको समझना चाहिए और इसी के साथ साथ post-martem report कैसे तयार की जाती है उसमें क्या-क्या चीज़े शामिल कियाती है post-martem कैसे होता है ये भी सब चीज़े आपको जाना जरूरी है और इसी के साथ साथ आपको किसी को age का certificate देना है तो उसमें क्या करना है insanity certificate किसी को देना है तो उसमें आप कैसे उसके अंदर चीज़े शामिल करेंगे इसी के साथ साथ जो है आपका कैसे आप जो है एक rape case की यानि कि sexual offenses की जो report बनाये जाती है या certificate in relation to the या certificate in connection to the sexual offenses उनकी किस तरह से reports बनाये जाते हैं ये सब चीज़े आपको जाना जरूरी है जूसको अच्छी तरह से समझना है court कितनी तरह की होती है और उस को proceeding कैसे करना है किस तरह से court के अंदर proceeding होती है इन सब का जानना जुरूरी है medical certificates जो है वह आपका किन की आभातों में आप बना सकते हैं death certificate किन आभातों में आप बना सकते हैं medical legal के सीज को जो है आपके स्थरा से डील कर सकते हैं तो इन सब चीज़ों को जानना बहुत ज़ूरी है का कि आप जुह है स्टेस को कौलिफाइड कर सके तो मैंने जैसे के भी बताया कि मैंने जो है एक यह model paper design किया है हलाकि यह BMS के लिए मैंने design किया लेकिन जो modern subject है जो modern subject है वो English में ही इसके अंदर शामिल किये गए हैं इनको आप बहुत आसानी से तयार कर सकते हैं बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं तो इसलिए आपको जो है तयार वहना है exit test के लिए ताकि आप जो है registration आसानी से करा सके और अपनी practice आसानी से कर सके तो यह था हमारा आज का topic syllabus of NCISM for next यानि के exit test for registration और इस book को हासिल करने के लिए हम आपको एक number जो है वो दे रहे हैं आप उस number पे जाके contact कर सकते हैं और यह आप जो है आपके address पर जो है वो available करा दी जाएगी तो जो number आपको हम दे रहे हैं उस पे आप contact कर सकते हैं WhatsApp message कर सकते हैं especially WhatsApp message करें आपको तमाम details जो है वो आपको मिल जाएगी तो मैं आपको number यहाँ पर लिख रहा हूँ तो यह number है आपका 75 350 46 350 75 350 46 350 यह दूसरा नंबर भी एक आपको दे रहा हूँ 9 8 3 7 1 4 7 3 6 9 8 3 7 1 4 7 3 4 6 1 1 1 1 2 1 1 2 2 2 1 2 4 1 2 1 भी ये बुक काम आएगी और इसके अलावा अगर आपको MD की तैयारी करनी है तो MD में admission के लिए यानिके PG के admission के तैयारी करनी है तो भी आपको ये बुक जो है वाग का बहुत काम आएगी आप इसको घर बैठे order कर सकते हैं और मला सकते हैं तो इस तरह से उस test को qualify करने के लिए आपको clinically competent होना होगा उन subject में माहिर होना होगा इसी के साथ medical ethics की complete जानकारी आपको होनी चाहिए